हेलो दोस्तों मैं आज आज आप सबको दिखाने वाला हो कि कॉलकाता में कल्यानी आईटियाई में बनने वाला सबसे बड़ा दुर्गापुजा पेंडेल आप सबको फता ही होगा कल्यानी आईटियाई में इस बार बरुन टेंपल को बनाया जा रहा है आप सब देख सेकते ह कि मैं यहां पर आ जुका हूं और आप देख सकते हो कि बरुन टेंपल का काम लगबग खतम होने ही वाला है आप सब को पता ही होगा दुर्गापुजा आने में कड़ी बावी वी एक महीना बाकी है और हम देख सकते हैं कि कल्यानी आईटियाई में इस बार सबसे बड़ा देख सकते हो कि बरुन टेंपल को बहुती शांदार तरीके से यह पर बनाया जाएगा तो आपके जानकारी के लिए बता दू यह करीब 170 फीट लंबा होने वाला है और आपको बरुन टेंपल देखने के लिए आपको बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है अभी आप इंडिया में ही डेख सकते हो यह बहुती जादा खुबसूरत बनाया जाएगा आप सबको पता होगा इसका बजेट करीब 50 लक से वान करोड तक हो सकता है आपके जानकारी के लिए बता दू इस बार यह दूर्गापुजा का सबसे बेस्ट दूर्गापुजा होने वाला है और आप पत्लोग यह वीडियो का से देख रहे हो यह कोमेंट करके बताना और आप किया इस पर कल्यानी आईटियाई में आएंगे या नहीं यह दूर्गापुजा सबसे बेस्ट होने वाला है या नहीं यह बी आप कोमेंट में बता सकते हो तो आप सबको बता दू इस पेंडल का क काम भी हो चुका है सिर्फ और सिर्फ उदर में सजावत बाकी है और लायिटिंग बाकी सब काम हो चुका तो आपके जानकरे के लिए बता दो इस प derived के अंदर ही दुर्गामा की मूर्थी को बनाया जा रहा है तो आपको बतादो कि परेंडल میں गुशने का पर्मेशन नहीं मिला तो हमने बाहर जो लोग थे उन लोगों से बात किये हैं उन लोगों ने बताया कि अंदर दुर्गा मा के मुर्ती भी लगबग बन चुका है सिर्फ और सिर्फ कालर करना बागी है और ये मुर्ती भी बहुत ही बड़ा है और आपके जानकरी के लिए बता दू बाहर के जो लोग थे उन से हमने बात किया उन्होंने बताया कि पेंडल में गुसने के लिए टिकेट चाहिए होगा जब दुर्गा पुजा के टाइम तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में बता सकते हो तुम मिलते हैं नहीं और बेतरे इन वीडियो के साथ